भीड इतनी बेकाबू हो गई है कि वो ये नहीं देखती क्या आप हिंदू है या मुसल्मान भीड को बस मारना आता है और उसके लिए उसे तो बस बहाना चाहिए पहले भीड जादतर मुस्लिमों पर हमला करती थी पर अगर आपका नाम मुसलिमों जैसा है और आप हिंदू भी हैं तब भी आपकी जान सुरक्षित नहीं है आदाब मैं हूँ अन्जराफाक और आप देख रहे हैं मिललर टाइम्स पिछले दिनों दिल्ली के जापराबाद में एक ऐसी घटना सामने आई है जिसमें हिंदू ने 23 साला साहिल नामी एक शक्स को मुसलमान समझ कर बहुत मारा इतना मारा कि साहिल जिंदगी की जंग हार गया इस मौमले में एक तरफ साहिल की मा संगीता का कहना है कि उनका बेटा 31 अगस्ट को अपने एक दोस्त के भाई की मदद के लिए गया था जिसका संजय चंद्रभान नामी एक विक्ती से जगड़ा हो गया था दूसरी साहिल के पीता सुनील सींग का कहना है कि मेरा बेटा अपने दोस्त की बोधे पाटी से घर वापस लोट रहा था तो रास्ते में चंद्रभान और उसके बेटे ने साहिल को रोका और पूछा कि तुम पंडितों की गली से क्यों बिजर रहे हो साहिल के पीता के मताबिक चंद्रभान नशे की हालत में था जब साहिल ने उसका कोई जवाब नहीं दिया तो चंद्रभान ने बाई की चाभी निकाल ली जब साहिल ने चाभी मांगने की जिद की तभी उसके दोस्त ने कहा साहिल छोड़ दो हम बाद में आकर इनका मुकाबला करेंगे साहिल नाम सुनते ही संजे को लगा की ये मुसल्मान है और वो उसे मारने लगा साहिल के मागने बताया की मेरा बेटा जखमी हालत में घर आया और उसने पूरा वाक्या बताया और मेरी गोद में गिर पड़ा और बेहोश हो गया बेहोशी के हालत में अस्पताल ले जाया गया जहां उसने दम तोड़ दिया साहिल के वाले दैन का कहना है कि हमारे बेटी को सिर्फ इस वज़ा से मारा गया क्योंकि वो पंडितों की गली से गुजर रहा था और साहिल नाम होने की वज़ा से वो मुसल्मान समझ कर उसके जान के प्यासे हो गए मिलर टाइम्स की वीडियोस देखने के लिए यहां क्लिक करके सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन जरूर दवाए अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज लाइक करें ताजा तरीन खबरों और मज़ामीन के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.millertimes.com हमारी यह वेबसाइट उर्दू, हिंदी, इंग्लिश, तीनों लेंग्वेश में मौजूद है